बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा माननीय लालू प्रसाद यादव के मुख्यमंत्रित्व काल में भी बहाली हुई। दो दस अस्सी में जितने भी निजी माध्यमिक विद्यालय थे, सबों का एक कलम से सरकारीकरण कर दिया, कोई परीक्षा नहीं ली गई। शिक्षक पात्रता पास हैं, दक्षता परीक्षा पास हैं, उनकी योग्यता पर शंका क्यों आ गई? और एकमात्र है मांग हमारी, सभी शिक्षकों को करो सरकारी।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। BPSC अब शिक्षकों की भर्ती करेगी, लेकिन शिक्षक अभ्यर्थियों में उबाल है। जो इतने शिक्षक बनना चाहते हैं, शिक्षक अभ्यर्थियों में उबाल तो है ही, लेकिन शिक्षकों में भी, नियोजित शिक्षकों में भी काफ़ी उबाल है, गुस्सा है, सड़कों पर आंदोलन करते हैं। हमारे साथ शत्रु-, Shatrughan Prasad Singh जी हैं, पूर्व सांसद रहे हैं, अ, शिक्षकों के बड़े नेता हैं। आप पहले ये बताइए, हम आसान शब्दों में समझेंगे, शिक्षकों में, शिक्षक अभ्यर्थियों में तो गुस्सा है ही, शिक्षकों में भी गुस्सा है, क्यों गुस्सा है?
सरकार ने ऐसी नियमावली बनाई जिससे कि गुस्सा आना स्वाभाविक है।
नहीं, क्यों BPSC के माध्यम से शिक्षकों की बहाली होगी तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बढ़ेगा।
बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा माननीय लालू प्रसाद यादव के मुख्यमंत्रित्व काल में भी बहाली हुई। उस समय हम लोगों ने किसी प्रकार की आपत्ति नहीं की। यद्यपि बहाली वह भी मध्य विद्यालय में हुई, मिडिल स्कूल यानी प्राथमिक में ही बहाली हुई। वह परंपरा यदि रहती लालू जी के समय से या डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र दो दस अस्सी में जितने भी निजी माध्यमिक विद्यालय थे, सबों का एक कलम से सरकारीकरण कर दिया, कोई परीक्षा नहीं ली गई। और लालू जी ने जो शिक्षा मित्र बहाल किया 2006 में जब माननीय नीतीश कुमार आए, उन्होंने भी जो शिक्षा मित्रों को पंचायत शिक्षक बना दिया, उसकी कोई परीक्षा नहीं हुई। फिर छिहत्तर में जो प्राथमिक विद्यालयों का सरकारीकरण हुआ, उन शिक्षकों की सेवा सरकारी हो गई, किसी प्रकार की परीक्षा नहीं ली गई। आज किस बात की ज़रूरत आ गई कि जो लोग कार्यरत हैं, अनुभव प्राप्त हैं, योग्य हैं, शिक्षक पात्रता पास हैं, दक्षता परीक्षा पास हैं, उनकी योग्यता पर शंका क्यों आ गई? आप बिहार लोक सेवा आयोग से परीक्षा के आधार पर नई बहाली कीजिए आठवें चरण में, और तब तक हम लोग जो हैं कार्यरत, उनका आप समायोजन कर दीजिए।
आप फिर से यदि हमारी जांच करना चाहते हैं तो समायोजन के बाद आप विभागीय परीक्षा लीजिए, हमारा मूल्यांकन आप कीजिए। एक दक्षता हम उत्तीर्ण हो चुके हैं, दो दक्षता लीजिए, छः छः महीना में लीजिए, साल साल भर में लीजिए और आयोग से ही ले लीजिए हमारी परीक्षा। लेकिन पहली शर्त कि आप हमारा समायोजन कीजिए। आक्रोश का सबसे बड़ा कारण है कि जो बिहार लोक सेवा आयोग से आएंगे नए शिक्षक, वे हमारे बाल बच्चे होंगे, बेटे होंगे, नाती होंगे, पोते होंगे, उसको आप हमारे माथा पर बैठा देना चाहते हैं। यह जो कुंठा होगी, यह जो डिमोरलाइजेशन होगा, इससे पठन पाठन भी प्रभावित होगा। जो मनोविज्ञान का असर पड़ेगा, इससे काफ़ी घाटा होगा। आप इस बात को समझ नहीं रहे हैं, इसलिए आप समझिए, समायोजन पुराने शिक्षकों का कर दीजिए, नई नियुक्ति आप बिहार लोक सेवा आयोग से कीजिए परीक्षा लेकर के, हम लोगों की कोई आपत्ति नहीं है, हम लोग सब सहयोग समर्थन करेंगे। लेकिन पुराने शिक्षकों को छोड़ दीजिएगा। एक विद्यालय में कितने शिक्षक की श्रेणियां हो जाएगी, चार चार पाँच पाँच श्रेणियां हो जाएगी। पुराना जो वेतनमान हम लोगों का था, प्राथमिक शिक्षकों का एक वेतनमान, माध्यमिक का एक वेतनमान। अभी कहते हैं कि पहला से पाँचवा का एक वेतनमान, छठा से आठवां का एक वेतनमान, फिर नौवां से दसवां एक वेतनमान।
मतलब वेतन में काफ़ी डिफरेंस रहेगा, आपको लगता है?
वेतन विसंगतियां हैं, कोई सरकारी वेतनमान है ही नहीं। आप कहते हैं राजकर्मी हम बना दिया, अब वेतनमान सरकारी नहीं है। सरकारी वेतनमान उसको कहते हैं जो सातवें वेतन आयोग द्वारा निर्धारित और लागू वेतनमान है, यह है सरकारी। यह वेतनमान ना आप पुराने नियोजित को दे रहे हैं और न बहाल होने वाले को दे रहे हैं, आप ठग रहे हैं। आक्रोश का, गुस्सा का कारण यह भी है।
नहीं, आपको लगता है कि इस तरह से शिक्षकों को अब कह दिया गया है कि आप विरोध प्रदर्शन करेंगे तो कार्रवाई होगी, ये भी एक
आप हमारी नौकरी ले, 4 लाख शिक्षकों की नौकरी लेने की यदि हिम्मत है तो आप हमको जेल भेज दीजिए, आप हमारी सेवा से बर्खास्त कर दीजिए और आम जनता इसका फैसला कर देगी।
लेकिन सड़कों पर उतरेंगे ना।
सड़क पर तो उतर चुके हैं 1 मई से, भिन्न भिन्न शिक्षक संगठन सड़क पर उतर चुके हैं और आगामी जो सत्र होगा विधानमंडल का, उसमें 4 लाख शिक्षकों का जन सैलाब हम उतारेंगे। और एकमात्र है मांग हमारी, सभी शिक्षकों को करो सरकारी।
सभी शिक्षकों को करो सरकारी। Shatrughan Prasad Singh हमारे साथ थे। क्या कुछ उनका कहना है, कहाँ दिक्कत हो रही है, BPSC के माध्यम से जो अब कहा जा रहा है नियुक्ति को लेकर के बात हो रही है। अब देखना यह है कि विज्ञापन कब तक निकलता है और उस विज्ञापन के बाद फिर मामला क्या कोर्ट तक जाता है, कोर्ट तक जाएगा, फिर मामला फंसेगा। अभी काफ़ी दाव पेच देखने बाकी हैं। हमारे चैनल के साथ बने रहें आप, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ अगर ये वीडियो आप Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।